हेलो वाट्सप गाइस मैं नेम इस्मिनृत बादु थापा एंड टोड़ वी विल सी और फर्स्ट एक्सराइज डाइज प्रोग्राम तो स्वाइब टू नमबर्स विटाओ तुछ लिए गाइस सुरू करते वीडियो को सुरू करने से पहले गाइस एक वीक अपडेट देना दूँगा जरूर देखें ने तो इधर टॉप पे और गाइस तो क्या आप रेडियो आज हम देखने वाले हमारा पैला एक्सराइज ओन एकमा स्क्रिप्ट 2015 या मौडरन जावाव स्क्रिप्ट आप इसको कहा लीजे तो इससे पहले मैंने आपको दिखाया था और बी की वैल्यू टैन तो आप कैसे बिना थर्ड वेरेवल की मदद से बी की वैल्यू को 5 और एक वैल्यू को 10 कर सकते हो जस्ट इनकी वैल्यू को एक्चेंज करना तो गाइस उसका प्रोग्राम में आपको कहा था कि नीचे कमेंट करके बताओ ठीक है तो आयोप आपने जरू इसको ट्राइब क्या होगा अगर अभी तक ट्राइब नहीं किया तो गैस इस वीडियो को पहले पॉस कीजिए अब कोसिस कीजिए और तो गैस इसको मैं एजटी कमेंट कर देता हूँ अब देखे सबसे बहले तो मैं आपको बताता हूँ कि आप यूजिंग थर्ड कैसे कर सकते थे जो कि मोश्री लोग अभी बी इंटर्व्यू में करते डाट इज लेट एज इस इकल टू फाइब पहले मैं उसको एक की वैल्यू को एक को डिक्लेर किया वैल्यू एसन भी करा दी लेट भी इस इकल टू टू टैन ओर ठीक इस तरीके से मैंने कर दिया कर दी पहले हम क्या करते थे इक टैंपरेरी बेरिवूड बनाते इसको भी डिरेक्ट मेंं लिखसकता है लेट युद 10 में क्या करहाएज एक की वैल्यू को अब यह जो है तैंपास में सुर्ण शुकरा मारे नाुज़ वैल्यूब मैंने इस में store कर दिया है ठीक है आप मैं लिख दूंगा a is is equal to b मतलब b की जो भी value थी उसको मैंने अब a में store कर दिया है ठीक है simple इतना अब all right ठीक है अब देखो a की value तो 10 हो गई क्योंकि यह जो second line लिखा मैंने उससे a की value 10 हो गई अब मुझे किसी तिरकी से b की value को क्या करना है 5 करना है अब simple है और वो जो 5 है वो कहा पिस्टोड का रखा मैंने अपने temporary variable में so b is equal to temp this is it guys इतना simple था यह पहले ऐसे करते थे लेकिन आपको यह जो मैंने लिखा ने इतना logic कि इसको मैं एक line में करके दिखाऊंगा आपको एक मैं स्क्रिप्ट की मादब से अभी फिलाल यह पहले आम ऐसे करते में दिखाया था कि आइनो आप मेंसे बहुत हो ने यह temp variable जरूर यूज क्या होगा क्योंकि mostly interview में करते जो सही भी अगर कोई से ना पूछे अगर with using third variable बोल जा तो यह एक दम पॉफेक्ट है ना का रहूंगा यह है कि नि सो गाइस हैं पर मैं क्या करता हूं ठीक हमने तो बैक टिक पड़ा है कि नि template literals तो वही उस करेंगा अपसे concatenate बंध है कि नि यहां पर आपको पाता चल चुका होगा what is template literals यह देखें यहां पर मैंने बता है आपको template shrinks बैक टीक उस करो the value of a is dollar curly braces a and the value of इस तरी के से लिखा b is ठीक है dollar curly braces में मैंने लिख दिया b perfect and dot this is it इसको copy फाइल पात कर रहा हूं यहां पर जा रहा हूं simply chip कर रहा हूं यहां पर जाता हूं inspect करता हूं and 321 बोंगा इस देखो the value of a is 10 and the value of b is 5 this is it that is that is what we want है कि a की value 5 ती अब यहां पर 10 हो चुका है और b की value 10 थी 5 वो perfect ठीक है यह जो मैंने तीन लाइन लिखा ना guys इसको comment out कर रहा हूं so आपको याद हो का guys इससे पहले हमने क्या पढ़ा था that is array destructuring in ECMAScript 6 तो यह जो array destructuring में मैंने आपको बता था कि इस लाइन में guys आप simply देख सकते हो मेरे previous videos में मैंने आपको क्या बता है था कि array के जो भी values है उसके जो आइटम से अगर उसको आपको simply distinct variable में store करना हो तो हम directly इस तरीके से करते थे ठीक है अगर आपको यह थोड़ा न्यू लग रहा है न तो guys आपको यह video पहले देखना पड़ेगा आपको पूरा इतना लिखना ठीक है यह जो तीन लाइन था वह उससे मुझे कुछ लेना देना नहीं तो आप देख सकते हो गाई जहां आप भी थूदर पहले मैंने तीन लाइन लिखा था वहां simply by using array restructuring मैंने वह काम complete कर दिया इसमें मैंने कुछ नहीं बोला मैंने simply इतना बोला कि यह जो यह है उसमें B की value store कर दो और यह जो भी है उसमें A की value store कर दो this is it और यह जो format जिस्तर के से मैंने की है इसको देखने के लिए गाई आपको यह video जरूर देखना पड़ेगा इसका link किता मैं टॉप पर दे दूँगा ठीक है बस इतना ही था और इसको मैं control या save करता हूँ बाकि तो यह जो है as it is easy है यहाँ पर मैं जाता हूँ 3 to 1 and boom guys दे खाली a, b लिखा is equal to b, a just because of array destruction जो हमने पड़ा था previous video में we can now solve this complex तो नहीं बोलुगा बट interview में mostly पूछा जा था program to swipe to numbers without using third variable जो की मैंने आपको करके दिखा in just one line so guys कैसा लागा आपको यह आज का वीडियो and I really hope आज आपको पक्का कुछ नहीं कुछ नया जरू सिखनी मिला होगा and हमारा यह जो पहला exercise था इससे आपको थोड़ा idea आ चुका होगा कि template testing को अब अपने JavaScript में कैसे आप use कर सकते हो and सिफ template testing ही नहीं guys आप देख सेकते हो let const यह destruction जितनी भी ACMA script 2015 की जो features है वो बहुत ही जाद important है जो आपको use करना ही पड़ेगा that is why हम इसको बोलते है modern JavaScript so guys मैं आपको बताना चाहूंगा मैं ऐसे awesome videos daily create करता रहता हूं and मैं बिल्कुल नहीं चाहता है कि आप उसको miss कीजिए so please subscribe मैं चैनल था पर technical और right side में red color का bell icon एक घंटी दिखाई देगा उसको hit कीजिए उसको click कीजिए ताकि जो भी video में upload करूँ सबसे पहले notification आपको मिल ज जाथ आपको विए जद देगा जचरे के चाह système आपको मांचा मेंड के वी वी जचरे को